डोनी, प्रवक्ता फिजिक्स। आज कक्षा बारह भौतिकी में करंट इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर से प्रतिरोधकता, चालकता और कार्बन प्रतिरोध के बारे में यहाँ पर बातचीत करूँगा। आओ शुरू करते हैं। तो इस पाठ में हम जो सीखने वाले हैं वो है सबसे पहले धारा घनत्व, धारा घनत्व और अफवाह वेग में संबंध, प्रतिरोध और प्रतिरोधकता, चालकता और धारा घनत्व, विद्युत ऊर्जा, कार्बन प्रतिरोध और कलर कोडिंग। तो जैसे कि आपको पता है, एक प्रतिरोध कुछ भी हो सकता है जो धारा के प्रभाव का विरोध करता है, अर्थात मुक्त इलेक्ट्रॉन एक चालक में अपने परमाणु आयनों के बीच लगातार टक्कर के कारण प्रतिरोध उत्पन्न करते हैं। यह भी आपको पता है कि हमने अफवाह वेग या औसत वेग को पहले कैसे ज्ञात किया है। हमने ओम का निगमन किया था और उसके आधार पर चालक में प्रतिरोध को आपको समझाया था। प्रतिरोध और चालकों में आवेशों की गतिशीलता को भी हमने ज्ञात किया था। तो अब हम यहाँ पर देखते हैं कि धारा घनत्व क्या है। किसी चालक में, जैसा कि यहाँ पे दर्शाया गया है, प्रति एकांक क्षेत्रफल से अविलंब से होकर गुजरने वाली विद्युत धारा को कुछ बिंदुओं पर धारा घनत्व कहते हैं। यानी यदि किसी चालक में विद्युत धारा चालक के अनुप्रस्थ क्षेत्रफल ए से एक समान रूप से विपरीत हो रही हो तो धारा घनत्व का मान J बराबर I अपॉन ए होगा। और ये I जो है हमने पहले भी ज्ञात किया हुआ है और उसी को हम यहाँ पर इस चालक के संदर्भ में समझा रहे हैं। तो धारा घनत्व किसी बिंदु पर एक लाक्षणिक गुण है जो एक सदिश राशि है, जिसे हम यहाँ पे कह सकते हैं J बराबर I अपॉन ए, यानी धारा घनत्व बराबर प्रति एकांक क्षेत्रफल पर विद्युत धारा का मान। धारा घनत्व और अफवाह वेग में संबंध। तो जैसे कि हमें पता है कि हमें ज्ञात किया हुआ है कि I का जो मान होता है वो N A E V D होता है, जहाँ पर N जो है वो इलेक्ट्रॉनों की संख्या है, A जो है इस पृष्ठ का क्षेत्रफल है, E आवेशों की संख्या है यहाँ पर, या आवेश का मान है, और वी डी यहाँ पर ड्रिफ्ट वेलोसिटी है। तो जैसा कि हमने अभी पढ़ा कि जो एकांक क्षेत्रफल पर बहने वाली धारा होती है उसका मान J बराबर I अपॉन ए होता है, और हम ये भी जानते हैं कि I का मान N E A V D के बराबर होता है, जो हमने पूर्व में ज्ञात किया। अगर हम इन दोनों मानों को यूज़ कर लें तो J बराबर हो जाएगा एन ई वी डी। यही धारा घनत्व और अफवाह वेग में संबंध है।
तो यहाँ से आपको ये पता चल गया कि जो हमारी धारा घनत्व है वो एरिया के व्युत्क्रमानुपाती होती है, या J बराबर एन ई वी डी। विद्युत प्रतिरोध, जब किसी चालक के सिरों के बीच विभवांतर स्थापित हो जाता है तो चालकों में विद्युत धारा बहने लगती है। विभवांतर तथा विद्युत धारा के अनुपात को चालक का विद्युत प्रतिरोध कहते हैं। चालक का विद्युत प्रतिरोध एक ओम से अर्थ है कि चालक के सिरों के बीच का विभवांतर एक वोल्ट और धारा का मान एक एम्पियर होगा। ये परिभाषा हम पहले से भी जानते हैं। जैसे कि यहाँ पर ग्राफ में भी दिखाया है कि V और I का जो ग्राफ है वो एक यूनिफॉर्म लाइन से प्रदर्शित हो रहा है, जो सिद्ध करता है कि V और I का जो अनुपात है वो एक नियतांक के बराबर है। तो विद्युत प्रतिरोध के व्युत्क्रम को विद्युत चालकता कहते हैं, यानी अगर हम प्रतिरोध का उल्टा कर दें तो वही यहाँ पर विद्युत चालकता होती है। इसका मात्रक भी जैसे हम ओम का इनवर्स लिख सकते हैं या मोह इसे कहते हैं। तो C यानी कंडक्टिविटी बराबर one upon R is equal to, हम इसे उल्टा कर सकते हैं आई अपॉन वी. अब बात करते हैं विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता की। जब किसी चालक के विद्युत धारा प्रभावित होती है तो चालक के भीतर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता E और धारा घनत्व के अनुपात को विशिष्ट चालकता कहते हैं। इसे हम रो से प्रदर्शित करते हैं, यानी प्रतिरोधकता बराबर हम लिख सकते हैं E बराबर सॉरी रो बराबर E अपॉन जे। प्रतिरोधकता को हम लिख सकते हैं E बटे जे, यानी इकाई घनत्व पर विद्युत क्षेत्र का मान प्रतिरोधकता कहलाता है। इसका यूनिट ओम मीटर है। में जो विद्युत धारा और विभवांतर का मान है वो एक नियतांक के बराबर होता है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि किसी पदार्थ का विशिष्ट प्रतिरोध उस पदार्थ के एक मीटर लंबे और एक मीटर स्क्वायर अनुप्रस्थ प्रतिच्छेद का जो क्षेत्रफल है उसके तार के प्रतिरोध के बराबर होता है, जिसे हम ओम मीटर में व्यक्त करते हैं। अर्थात यदि किसी तार की लंबाई एक सेंटीमीटर और अनुप्रस्थ क्षेत्रफल एक वर्ग सेंटीमीटर हो और उसका प्रतिरोध आता रो बराबर आर ए बटे एल होगी, यानी रो का जो मान होगा वो क्या होगा, प्रतिरोध गुणा अनुप्रस्थ क्षेत्रफल बटे लंबाई। और इसी मान को हम ऐसा भी लिख सकते हैं, रो बराबर M upon N E square tau. जैसे कि हमने यहाँ पे इस मान को यूज़ कर लिया यहाँ पर कि हमने आर का मान यहाँ पे रख दिया, तो ये हो गया रो बराबर M upon N E square by tau.
जहाँ प्रतिरोध तार की लंबाई L के अनुक्रमानुपाती है और क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती है। किसी धातु के लिए विशिष्ट प्रतिरोध का मान धातु के मुक्त इलेक्ट्रॉन घनत्व N और धातु की प्रकृति पर विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम को विशिष्ट चालकता कहते हैं। विशिष्ट चालकता एवं धारा घनत्व में संबंध। किसी धातु की जो प्रतिरोध है उसी से हम उसकी विशिष्ट चालकता को ज्ञात कर सकते हैं। यानी जो विशिष्ट चालकता है उसे हम लिख सकते हैं इनवर्स ऑफ प्रतिरोधकता यानी प्रतिरोध। तो सिग्मा बराबर वन अपॉन रो, जहाँ चालक के भीतर किसी भी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता E और धारा घनत्व J अगर है तो सिग्मा बराबर J upon E, तो J बराबर यहाँ पर हो जाएगा सिग्मा E। और हम लिख सकते हैं कि धारा घनत्व बराबर क्या हो गया यहाँ पर विशिष्ट चालकता गुणा विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। इस रिलेशन को हम यहाँ पर इस तरह से ज्ञात करेंगे। अब हम ओम के नियम के कुछ अपवाद और अरेखीय ग्राफ के बारे में बात करते हैं। यानी हम ये बताएँगे कि जो ओम का नियम है वो किन-किन पदार्थों के लिए लागू है और कहाँ पर इसका जो ग्राफ का नेचर है वो एक डायरेक्टली प्रोपोर्शनल या ओम के नियम का पालन करता है। सामान्य तौर पे विद्युत परिपथ में ओम का नियम लागू होता है, जहाँ पर निश्चित ताप पर एक परिपथ में किसी चालक के सिरों के बीच का विभवांतर और चालक में बहने वाली विद्युत धारा का अनुपात नियत रहता है। ऐसे विद्युत परिपथ ओम का नियम का पालन करते हैं, इसलिए इन्हें कहते हैं ओमीय परिपथ। परंतु यदि किसी परिपथ में प्रतिरोध के लगातार जो मान है वो घट बढ़ रहे होते हैं या कहीं पर लोड बदलने से वहाँ पर प्रतिरोध का मान बदलता रहता है, तो परिपथ में बहने वाली धारा जो प्रतिरोध के मान और विभवांतर के अनुपात होते हैं वो नियत नहीं रहते, स्थिर नहीं रहते, तो उनके बीच एक सरल रेखा प्राप्त नहीं होती। इसलिए ऐसे जो पदार्थ होते हैं उनको हम कहते हैं जो अनओमीय चालक है, या जो ग्राफ हमें प्राप्त होता है वो अनओमीय ग्राफ होता है। इस तरह के जो पदार्थ हैं जैसे इलेक्ट्रोलाइट्स हो गए, सेमीकंडक्टर हो गए, या ऐसे पदार्थ जो कम धारा पर ऑपरेट होते हैं उन पर ओम का नियम लागू नहीं होता। यहाँ पर भी हम बता सकते हैं कि जो वी आई कर्व है वो ये बता रहे हैं कि एक पर्टिकुलर टाइम के बाद जो ग्राफ का नेचर है वी और आई के बीच का जो संबंध है वो एक स्थिर लाइन नहीं है, सरल रेखा नहीं है। इसलिए हम कह सकते हैं कि ऐसे परिपथ अनओमीय परिपथ है और यहाँ पर जो प्राप्त प्रतिरोध होगा वो गत्यात्मक प्रतिरोध या डायनामिक रेजिस्टेंस होगा। तो यहाँ पर अलग अलग प्रकार के पदार्थों में हमने ये दिखाया है कि कई पदार्थ लो करंट पर जो वोल्टेज है वो डिफरेंट शो करते हैं और जिसकी वजह से हमारा प्रतिरोध का मान लगातार बदलता रहता है। तो जैसे कि ग्राफ में दिख रहा है कि यहाँ पर जो ग्राफ है वो एक सरल रेखा में प्रतिरोध को बदलता है। तो जैसे कि हमने पढ़ा है कि धातु की प्रतिरोधकता ताप बढ़ने से बढ़ती है, इसको सरलतम रूप में समझ सकते हैं कि विद्युत प्रतिरोध तार की लंबाई और क्षेत्रफल के सूत्र द्वारा निर्धारित किया जाता है, जैसे कि हमने पहले भी ज्ञात किया है। तो जहाँ तार की लंबाई प्रति एकांक आयतन पर मुक्त होने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर निर्भर करती है तथा तार की लंबाई क्षेत्र पर इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान और आवेशों का मान यदि स्थिर मान लें तो वहाँ पर जो एक्सप्रेस are है वो डिपेंड करता है टाउ पे। इसका अर्थ ये हुआ कि पदार्थ का विशिष्ट प्रतिरोध या पदार्थ की प्रतिरोधकता के लिए श्रांतिकाल का मान बदलने पर जो तार में आवेशों का वेग है वो लगातार बढ़ता है और उस वेग के बढ़ने के कारण वहाँ पर कोलिजन बढ़ता है। इसी कारण से ताप बढ़ने से प्रतिरोध का मान लगातार बढ़ता है। तो यदि ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पर तार का प्रतिरोध are not हो तो टी डिग्री सेल्सियस पर यदि वो आर टी मान लिया जाए तो यह समीकरण हम लिख सकते हैं आर टी बराबर R naught one plus alpha T, जहाँ अल्फा एक कांस्टेंट है, इसे हम ताप नियतांक भी कहते हैं और इसे धातु का प्रतिरोध ताप गुणांक कहते हैं। तो अल्फा बराबर हम यहाँ पर लिख सकते हैं R T into R naught divided by R naught into T. अब यदि are not का मान एक ओम, टी का मान वन डिग्री सेल्सियस हो तो अल्फा का मान यहाँ पर हो जाएगा अल्फा बराबर R T minus R naught यानी टेम्परेचर डिफरेंस, और इसी से ज्ञात होगा प्रतिरोध में वृद्धि या प्रतिरोध में चेंज। यदि किसी ताप ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पर प्रतिरोध एक ओम हो तो उसका ताप एक डिग्री सेल्सियस तक बढ़ाने पर उसके प्रतिरोध में होने वाली वृद्धि उस तार के प्रतिरोध ताप गुणांक के बराबर होगी। अधिकांश धातुओं में अल्फा का मान लगभग एक बटे दो सौ तिहत्तर प्रति डिग्री सेल्सियस होता है, यानी प्रतिरोध परम ताप के समानुपाती होता है और किसी शुद्ध धातु के तार पर प्रतिरोध या प्रतिरोधकता तार के परम ताप के लगभग अनुक्रमानुपाती होता है। तो ये ग्राफ में हम देख सकते हैं, मान लीजिए यहाँ पर ये मेटल हमने धातु लिए हैं तो उसके लिए जो प्रतिरोधकता है उसका ग्राफ टेम्परेचर के सापेक्ष इस तरह से आएगा कि पहले ये हल्का सा स्ट्रेट लाइन आया है और उसके बाद ये लगभग यूनिफॉर्मली जो है इंक्रीज़ हुआ है, बढ़ता रहा है। तो यहाँ पर हमने ये सिल्वर के लिए ग्राफ को शो किया है। चांदी के लिए ग्राफ दिखाता है कि मेटल में किस तरह से प्रतिरोधकता ताप पर निर्भर करती है। तो अल्फ़ा बराबर R two minus R one divided by R one into delta T, ये जर्नल आपका स्टेटमेंट है कि जो हमारा प्रतिरोध ताप नियतांक है, जो गुणांक है, उसका मान यहाँ पर R two minus R one divided by R one into delta T होगा। डेल्टा टी मतलब टेम्परेचर डिफरेंस। इसी तरह से जो मिश्र धातुएँ होती हैं उनकी प्रतिरोधकता ताप बढ़ने से बढ़ती है, जबकि शुद्ध धातुओं में यह मात्रा कम होती है। अर्धचालकों के लिए विद्युत चालकता अपेक्षाकृत कम होती है, इसलिए इन्हें अर्धचालक कहते हैं, जैसे सिलिकॉन, जर्मेनियम आदि। अर्धचालकों की चालकता ताप का प्रभाव के विपरीत होती है, यानी ताप का प्रभाव चालकों के विपरीत होता है। अर्धचालकों में यह उसके इन्वर्स देखा जाएगा। इसी प्रकार से अतिचालकता यानी सुपर कंडक्टिविटी, कुछ पदार्थ ताप और प्रतिरोधकता के बीच एक असामान्य व्यवहार प्रदर्शित करते हैं, यानी कि जैसे जैसे पदार्थ को हम ठंडा करते हैं पदार्थ की प्रतिरोधकता धीरे धीरे घटती है, परंतु एक विशेष टेम्परेचर पर प्रतिरोधकता तेजी से घटकर शून्य हो जाती है। जैसे कि पारे की प्रतिरोधकता चार दशमलव दो केल्विन पर शून्य हो जाती है। इस घटना को अतिचालकता कहते हैं, अर्थात वह ताप जिस पर प्रतिरोधकता अचानक शून्य हो जाए तो वह ताप संक्रमण ताप कहलाता है और ऐसी स्थिति में पदार्थों के गुण को अतिचालकता कहते हैं। ऐसे अतिचालक पदार्थ जैसे टंगस्टन, कैडमियम, एल्युमिनियम आदि हैं। अतिचालक पदार्थों का उपयोग ऊर्जा को विद्युत तारों के बिना किसी प्रतिरोधकता से सुदूर स्थानों तक पहुंचाया जा सकता है। अतिचालक विद्युत चुंबक का प्रयोग प्रबल चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न में किया जाता है, जैसे कि बुलेट ट्रेन्स में, लेविटेशन सिद्धांत में आदि। इसको हम ग्राफ से देख सकते हैं कि मिश्र धातुओं के लिए किस तरह से जो है प्रतिरोधकता टेम्परेचर के सापेक्ष बदलती है और सेमीकंडक्टर में यह किस तरह से आपको जो प्रतिरोधकता है वो लगातार घटती हुई दिखती है जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता है।
देख रहे हैं यहाँ सर्किट में हमारे पास आ, कुछ अवयव या एलिमेंट लगे हुए हैं जो कि हमने ओम्स लॉ में भी पढ़े थे। जैसे कि सर्किट, किसी भी सर्किट को ऑपरेट करने के लिए एनर्जी सोर्स बैटरी होना चाहिए, वहाँ पर रेजिस्टेंस होना चाहिए, वहाँ पर कोई स्विच या की होनी चाहिए और धारा नियंत्रक यानी रियोस्टेट होना चाहिए, करंट नापने के लिए अमीटर, वोल्टेज नापने के लिए वोल्ट मीटर होना चाहिए। और हमने ओम्स का नियम वहाँ पर पढ़ा था कि V is equal to I R, यानी V, I और आर में एक संबंध है। उस संबंध को आगे बढ़ाते हुए किसी भी सर्किट में जब ये संबंध होता है तो यहाँ पर और क्या-क्या फिजिकल क्वांटिटी सर्किट में जब हमारा हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट होता है तो वहाँ पर कितनी ऊर्जा पैदा होती है, ऊर्जा की गणना करेंगे। तो जो ऐसे कि नाम है विद्युत ऊर्जा, यानी कोई भी सर्किट में जो डिवाइस लगी है वो कितना कार्य करती है किसी समय में, वो उसका ऊर्जा का मेजरमेंट करने में हमें मदद करेगा। या ऐसा कह लीजिए इनडायरेक्टली कि किसी भी सर्किट की जो पावर होती है, विद्युत शक्ति होती है, उसी से हम उसके द्वारा किया गया कार्य या एनर्जी को ज्ञात कर सकते हैं। तो प्रति इकाई समय में किया गया वैद्युत कार्य ही वैद्युत शक्ति होती है, यानी किसी भी यंत्र की जो पावर है वो कितना कार्य करती है इकाई समय में, वो जो शक्ति है उसी का मेजरमेंट यहाँ पर ऊर्जा के रूप में करते हैं। तो शक्ति बराबर क्या है, किया गया कार्य बटे समय। तो यहाँ पर किया गया कार्य हम कैसे निकाल लेंगे, शक्ति गुणा समय से, ठीक है। तो इसी तरह से हम आगे बढ़ें तो जो हमने पहले भी पढ़ा था कि जो विद्युत धारा है उसके कारण सर्किट में क्या पैदा होता है, हीट। तो वो जो हीट पैदा होती है वो हीट ही जो है हमारी एक तरह की एनर्जी है। तो विद्युत धारा को जब किसी प्रतिरोध से हम गुजारते हैं या किसी परिपथ में गुजारते हैं तो वहाँ पर जो प्रतिरोध है वो हीट हो जाता है, जिसकी वजह से हीट ऊर्जा पैदा होती है। और यही विद्युत धारा का जो है हीटिंग इफेक्ट है, या ऐसे कह सकते हैं हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट। इस प्रभाव में विद्युत ऊर्जा जो है वो ट्रांसफ़र होती है, और कभी वो किस फॉर्म में होगी, हीट फॉर्म में होगी, कभी जो है आपकी लाइट फॉर्म में होगी, या और भी जो हम अन्य कार्य करते हैं जैसे हम पंखे चलाते हैं या हम एसी चलाते हैं, तो ये सब कहीं ना कहीं जो है एनर्जी के ट्रांसफॉर्मेशन है, और इसमें कहीं ना कहीं करंट है और करंट का हीटिंग इफेक्ट भी शामिल है। तो अब मान लीजिए कि कोई सर्किट है, उस सर्किट में एक प्रतिरोध लगा है, जैसे हमने पीछे के चित्र में भी आपको दिखाया था, वहाँ पर जो है करंट पास हो रही है और वहाँ पर जो भी डिवाइस हमने लगाई है उसके टर्मिनल पे वोल्टेज पैदा हो रही है, मान लीजिए वो V है। तो किसी समय T में वहाँ पर जो भी आवेश प्रभावित हो रहे होंगे उन आवेशों के द्वारा जो किया गया कार्य होगा वो कार्य का मेजरमेंट उस डिवाइस की पावर की गणना करेगा। तो जैसे कि हमने कहा कि हमारे पास आ, क्या होता है, किसी भी डिवाइस के द्वारा किया गया कार्य, यंत्र के द्वारा किया गया कार्य उस यंत्र में प्रभावित होने वाले आवेश गुणा वहाँ पर विभवांतर के होगा, ठीक है। तो अब हम ये भी जानते हैं कि Q is equal to I T होता है, तो हम यहाँ पर इस Q बराबर I T का मान रख देंगे तो वो हो जाएगा कितना, W is equal to V I T। अब ओम के नियमानुसार हमें पड़ा है V is equal to I R, यानी किसी भी सर्किट में जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा वो उसमें बहने वाली विद्युत धारा के समानुपाती होगा। तो इस फॉर्मूले का यूज करते हुए हम लिख सकते हैं कि W बराबर हीट एनर्जी और हीट एनर्जी बराबर क्या हो जाएगी यहाँ पे I square R T. I square मतलब कहाँ से आया, हमने ये V की वैल्यू जो है यहाँ पर रख दी है I R, तो I R गुणा I T, तो आई दो बार हो गया तो आई स्क्वायर आर टी। तो ये हो गया total heat, heat energy produced in the circuit, या ऐसा कह लीजिए ये विद्युत ऊर्जा का रूपांतरण किसमें हो गया, ऊष्मीय ऊर्जा में हो गया है, जो कि हमें बहुत सारे जो भी इंस्ट्रूमेंट लगे होते हैं, डिवाइसेस लगी होती हैं, उन डिवाइसेस का जो हीट पैदा होती है वो जो हीट है वो आई स्क्वायर आर टी के बराबर होगी। ये इसकी आंकिक गणना करने में मदद करेंगे, किसी भी सर्किट में कितना हीटिंग इफेक्ट है, कितनी हीट पैदा हो रही है धारा के कारण, उसका मेजरमेंट करने में हमारी सहायता करेगा। क्लियर? तो आगे इसी तरह से हम अब इसको थोड़ा सा और एलोबरेट कर लेते हैं कि हमारे पास हमें पता है कार्य बराबर वी आई टी है या आई स्क्वायर आर टी है, तो हम यहाँ पर ये भी लिख सकते हैं पावर बराबर क्या होता है, कार्य बटे समय। कार्य हमारे पास आया कितना, वी आई टी बटे टी, तो टी से टी कट गया तो ये पी बराबर वी इंटू आई हो गया। या हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, वी का मान फिर से रख लीजिए तो V is equal to I R होता है तो P is equal to I square R हो गया। तो V is equal to क्या हो गया, sorry P is equal to क्या हो गया, वी स्क्वायर बटे आर. तो यहाँ पर ये पावर की गणना हो गई। तो पावर की गणना हमने कर ली, तो हम अब पावर का मात्रक भी निकाल सकते हैं, है ना। यहाँ पर क्या हो जाएगा, अगर हम ध्यान दें तो वोल्ट एम्पियर, या हम इसको वाट में मेजर करते हैं, ठीक है। या हम जो है इसकी बड़ी यूनिट भी होती हैं, जनरली जो हमारे पास कॉमर्शियल यूनिट होती हैं वो किलो वाट में होती है। तो one kilo watt is equal to one thousand watt और वन एच पी यानी horse power is equal to seven forty six watt, ये हम जानते हैं, और इन यूनिट का हम कहीं ना कहीं आगे न्यूमेरिकल्स वगैरह में यूज़ करेंगे। अब हम ये ज्ञात करेंगे कि ये जो पावर है ये एनर्जी के रूप में हम कैसे अपने हाउस होल्ड सर्किट में या घरों में इसका प्रयोग देखने में लाते हैं, या कैसे इसका यूज़ होता है और कैसे हमारे घरों में हम निकालते हैं अपने बिल का खर्चा, बिजली के बिल का खर्चा, यूनिट का खर्चा कि हमारे घर का बिजली का बिल इतना आ रहा है। उसके लिए हमको क्या निकालना है, वहाँ पर सर्किट द्वारा कंज्यूम्ड एनर्जी, यानी वहाँ पर जो भी डिवाइसेस, जो भी लोड आपके घर में लगा है वो कितनी एनर्जी वहाँ पर हम कंज्यूम कर रहे हैं, कितनी बिजली हम यूज़ कर रहे हैं, उसकी मात्रा की गणना करेंगे। तो सीधा-सीधा हम ये कह सकते हैं कि किसी भी हाउस होल्ड सर्किट में या किसी भी सर्किट में जो पावर गुणा समय होता है, यानी P इंटू टी होता है, वो हमारी जो पावर का गुणा समय के साथ होता है वो मेजर करता है विद्युत ऊर्जा। जैसा कि हमने निकाला भी है कि P is equal to V into I और उसको हमने कन्वर्ट किया वी आई टी में, तो जो वी आई टी है यानी वो क्या है, उस सर्किट में व्यय ऊर्जा या उस सर्किट के द्वारा कंज्यूम्ड एनर्जी, तो उसका मेजरमेंट यहाँ पर बड़ी यूनिट में करेंगे, कॉमर्शियल यूनिट में, तो किलोवाट आवर में करेंगे, यानी एक घंटे में कितने वॉट की हम पावर कंज्यूम कर रहे हैं वो मेजर होगी विद्युत ऊर्जा के रूप में और उसी से कैलकुलेट होंगी यूनिट। ठीक है, तो यानी हमने 1000 पे 1 किलो वाट पे निकालनी है घंटे के लिए, जो एक यूनिट बनेगा। तो हम इसको यहाँ पर ऐसा भी कह सकते हैं कि 1 kilo watt is equal to हमारे पास जो होता है वो कितना होता है, 3.6 point six into ten power six joule. या हम ऐसा कह सकते हैं कि एक दिन में किसी विद्युत उपकरण द्वारा एक घंटे में जो खर्च ऊर्जा होती है उसका मान हमारे पास हम ज्ञात कर लेते हैं। तो यहाँ पर यूनिट बराबर होता है यानी पावर गुणा time divided by one thousand. Carbon प्रतिरोध तथा कार्बन वर्ण कोड। इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में प्रतिरोधों की आवश्यकता होती है और यह प्रतिरोध मेगा से किलो ओम में हो सकते हैं या इससे छोटे क्रम में भी हो सकते हैं। यदि कुछ प्रतिरोधों का धातु चालक में अगर उनको यूज़ किया जाए तो यह अति सुविधाजनक तरीके से यूज किए जा सकते हैं और इसके लिए हम एक लंबे तार की आवश्यकता होती है। तो हम ये कह सकते हैं कि ऐसा रेजिस्टेंस बनाने, ऐसे प्रतिरोध बनाने जो है वो सुविधाजनक नहीं है। ऐसी स्थिति में प्रतिरोधों को अर्धचालक पदार्थों से बनाया जाता है, जैसे कि हम कार्बन रजिस्टर की बात हम ऐसे समझ सकते हैं कि हमारे पास एक चार्ट यहाँ पर है, एक टेबल है। उस टेबल में कलर कोड जो है कार्बन के उनकी क्या मान होंगे, कैसे कलर होंगे, क्या वैल्यूज़ होंगी और कैसे उनके मल्टीप्लायर होंगे और उनकी टॉलरेंस कितनी होगी, उसको हम इस टेबल के तौर पे देख सकते हैं कि इस टेबल में जैसे दर्शाया गया है कि यहाँ पर black, brown, red, orange, yellow, green, blue, violet, grey, white, gold, silver and none. तो ये जो यहाँ पर कलर दिए हुए हैं इनके वैल्यूज़ भी दिए हुए हैं और उन्हीं वैल्यूज़ के सामने उनके मल्टीप्लायर भी दिए हुए हैं और टॉलरेंस दी हुई है। तो इसके आधार पे जो है हम किसी भी दिए हुए कलर कोड से उस प्रतिरोध का मान ज्ञात कर सकते हैं। उदाहरण के लिए जैसे यहाँ पर हमें एक कार्बन रजिस्टर दिया है और उसमें कोडिंग हो रखी है ब्राउन, येलो, ग्रीन, ब्राउन और सिल्वर। तो इसका अगर मान हमें ज्ञात करना है तो हम टेबल से देख सकते हैं कि जो ब्राउन कलर है उसका आ, मान कितना है, रेड कलर है उसका मान कितना है, ऑरेंज का कितना है। तो जैसे कि यहाँ पर हमें दिख रहा है सबसे पहले ऑरेंज कलर दिख रहा है, तो टेबल से देखें तो ऑरेंज का जो पहला सार्थक अंक है वो तीन है, फिर येलो है उसका सार्थक अंक चार है, फिर ग्रीन है उसका पाँच है, और जो ब्राउन है वो मल्टीप्लायर लिखा जाएगा तो ब्राउन की जो वैल्यू है वो टेन रेज़ पावर वन है। यानी पहली जो तीन पट्टियाँ हैं उनमें हम उनके सीधा सीधा वैल्यूज़ रखेंगे, डिजिट रखेंगे, और जो चौथी पट्टी है उसमें हम मल्टीप्लायर रखेंगे तो उसका मान टेन रेज़ पावर वन हो गया। और आखिरी पट्टी सिल्वर कलर की है तो सिल्वर का जो टॉलरेंस है वो प्लस माइनस टेन परसेंट है, तो इसलिए इसका कुल मान हो गया three four five into ten raise power one. इसी तरह से हम एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं कि एक कार्बन रजिस्टर हमें दिया है, उस पर कोडिंग हमें दे रखी है, तो कलर देखते हुए हम टेबल के साथ उनके कलर को मैच करेंगे। जैसे पहला येलो बैंड है तो उसका कोडिंग फोर है, दूसरा जो वायलेट बैंड है उसकी सेवन है, तीसरा जो ब्राउन है उसका वो टेन के मल्टीप्लायर में रखा जाएगा, है ना, यानी वो हमारे पास कितना यहाँ पर है तो उसकी हम मल्टीप्लायर टेन रेज़ पावर वन रख देंगे। फिर चौथा जो है हमारा गोल्ड प्लेट है, यानी गोल्ड बैंड है, तो उसका plus minus five percent tolerance है, तो इसकी जो वैल्यू यहाँ पर हो गई वो कितनी हो गई, four seventy plus minus five percent ohm. तो आज के चैप्टर में हमने जो पढ़ा है वो पढ़ा धारा घनत्व, धारा घनत्व और अपवाह वेग में संबंध, प्रतिरोध और प्रतिरोधकता, चालकता और धारा घनत्व, विद्युत ऊर्जा, कार्बन प्रतिरोध और कलर कोडिंग।